आप सब लोगों को हाद जोड़कर नमस्कार और जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं S.L.P.S. परिवार के मैं उनको बहुत मिस कर रहा हूँ आमने सामने होते तो बात कुछ और होती पर लाइव में भी बात कुछ और ही होगी चिंता मत करो आप लोगों ने आज साबित कर दिया कि S.L.P.S. जो कहती है वो करके दिखाती है और जितने भी भाई भेन माता पिता समाल लोग हमें लाइव सुन रहे हैं देख रहे हैं उन सबको मेरा नमस्कार हाद जोड़कर नमस्कार और उनके माता पिता के चरणों में नमस्कार क्योंकि उन्होंने एक ऐसी कंबनी को जोइन किया है जहाँ पर सिरफ संस्कार सिखाया जाते हैं चाला पर गदारी नहीं सिखाय जाती मकारी नहीं इसीखाय जाती यह हमांदारी आजाती है और S.L.E.P.S में जो भी फैटर काम करता है उसको मैं सल्यूट करता हूं कि ही हमांदार है तो S.L.E.P.S में ठिकेगा और पेमान है तो बाहर चला जाएगा ककल Über सबी लाकों लोग जो एक हजार वेन्यू पे बैठे हैं आप लोगों ने कमाल किया एक निया इतिहास लिखा सब लोग सोच रहे थे ये SLPS वाले महाउसब में बड़ा कूते फानते देखो भाई हमारे साथ तो हर साल चैलेंज आता है पिछली साल राम मंदिर इस साल करोना बाबा पिछली साल नोन अतारिक को राम मंदिर का फैसला है थारह 144 लगती तो कहां से फंक्षन होता पर फिर हमारा जो बाबा बैठा है ना उससे बड़ी तागत कोई नहीं है वो बाबा डमरू वजाता है और खेल हो जाता है बाबा डम कर देख लो डेड़ लाग लोग बैठे हैं इस सफर को खूबसूरत बनाने के लिए काम्याब बनाने के लिए छह साल बेमिसाल तक लाने में मेरा कोई बहुत बड़ा योगदान नहीं है दोस्तों मैंने तो सिरफ सपना देखा था कुछ लोगों के साथ काफिला जुड़ता गए आप जैसे अच्छे लोग साथ आते गए मैं गर्व से कह सकता हूँ कि SLPS का हर एक्ट फाइटर हर एक्ट फाइटर इमानदार है जाबाज है सच्चा है शूर वीर है और मेरा एक दिल है कितनी बार जीतोगे बार बार जीत लेते हो और बार बार में नत्मस्तक हो जाता हूँ घुम अ हसाल कि यहां तक पहुचने का सफर माम जीतोगे पार बहुत अ उसका का जो जानता है जो हमारे बार में नेगितिव बात करता उसका भी योगदान कि हम से कम हमारे इनाम तो बतातां किसी को तेजए और जो हमारे साथ है उनका को भोगट बड़ा योगदान है और उस योगदान का सबसे बड़ा शिरे जाता है हमारी कंपनी के ओप्रेशन डारेक्टर मिस्टर मामचन जी को जो हमारे पीछे मजबूत स्थम की तरह खड़े रहते हैं अनिल कुरी जी को जो मार्किट में जा जाके लोगों को ट्रेंड करते हैं और कंपनी के फर्स्ट एममेज़र मिस्टर माइपाल सिंग जी को जिनोंने इंडिया में नहीं वर्ल्ड रिकोर्ड बना इतने कम समय में इतनी अचीमेंट लेके शिव कुमार जी को, रामविर जी को, अनुच को, अमित दूबे जी को, बंडारी जी को, उनाल को, मदनलाल जी को, सारे ब्लेक डायमंड, ब्लू डायमंड, डायमंड, इस्टार सफायर, सफायर, रूबी, टोपाज, अमराल, प्लेटिनियम, गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉंज हर एक वो व्यक्ति जो S.L.P.S. को जानता है यहां तक पहुचाने में उन्स सब का योगदान है दोस्तों उन्स सब का योगदान है छे साल बे मिसाल कर दिया तुमने कमाल मच गया डारेक्ट सेलिंग में धमाल लोगों के हाथ में पकडा दिया आसू पहुचने के लिए रुमाल देखिए मैंने ऐसे बोला था सेकंड शो में मुझे थोड़ी पता था मैं कोई भगवान तो हूँ नहीं अचा वो बोला भी जोश जोश में था मुझे नहीं पता लाइव होते कैसे मैं सीधी बात बता हूँ मैं तो टेक्निकली बड़ा फेलियर आदमी हूँ बस वो तो मेरे जोश जोश में दूसरी साल का सोच चल रहता ताल को टरे में बागी आवाज अंदर से मैंने बोल दिया एक दिन ऐसा होगा पिक्चर होल बूक होंगे हजार होटल बूक होंगे दिल्ली में सोच लेगा लोग लाइव देख रहे होंगे देख रहे हैं भाई इसलिए कहता हूँ सच्ची नियत से नेक नियत से इमांदारी से सच्चाई से बिना लोगों को ठगे बिना बेवकूप बनाए अगर यहां से कोई अवाज दी जाएगी तो वहाँ पर उसकी सुनवाई जरूर होगे हंड्रेट पर्शेंट पर्मात्मा वो सारी चीज़े करता है अब पर्मात्मा को कंपनी बढ़ानी थी ये लाइव सो करान था करोना बाबावे भेज दिये मैंने खूब समझाया पर रोजगार लोगों को भेज रोजगार डिर्क शेलिंग में मिलता है बहला रहने तो डार्यक शेलिंग भेज बीमार आदमी को समझाया एरवेद में रिजल्ट मिलता है ठीक हो जाएगा अब रहने दे आरवेद अब करोना बाबा ने समझाया तो समझा गिया अब करोना बाबा बोला कि आरवेदी उस करोगे तो करोना से बचोगे और फिरोजगारों को बोला डारेक्ट सेलिंग करोगे तो सपने पूरे करोगे कभी रोजगार ढूंडने की जोर्त नहीं पड़ेगी दोस्तों बहुत ग्रोथ आई ये डारेक्ट सेलिंग इंड़स्ट्री में पिछले 6 महिने में मैं यह नहीं कहता है अमारी कंपनी में तकरीबन लोग जानने लगें समझने लगें अब यहां प्रोफेशनल्स लोग आ रहे हैं मेरा बेटा आमेटे युनिवरस्टी में लेल भ करा फिर पुलाव दूसरी कंपनी में कर रहे हैं तो यह ट्रेंड आ गया है लोग समझने लगें आप लोग भी समझों कि यह इंड़स्ट्री बहुत बढ़ी होने वाली है यह वह इंड़स्ट्री जिसने इस पैनेड़ामिक माहोल में वह करके दिखाया जहां पर लोग एक डारेक से दिखायां खरीद रहे थे यह डारेक शेलिंग की तागत है है इस तो मजह हो रहे है एक कि यह कहना चाहूंगा किए चेशाल जो हुए ना जब एक बैट्समन बैटिंग करता है तो जब तक छक्कार नहीं लगता तब तक ही डरता है एक रन दो रन तीन रन ले लेके धीरे धीरे टायम निकलता है पर एक भार छक्का लग जाता है तो दिल खुल जाता है अब तैयार हो जाओ छक्के पह छक्के अठे पहटे दसे पह दसे बाएब बारे लगेंगे से यहां तहोच्छना मुश्किल ता इससे आगे भूचना असान है कुमार विस्वाजी मेरे कान में बोले तैरी vallahi क्रोड की परोटेंशन मुझे एक क्रोड की लग हरी है एक लाग क्रोड की पॉटेंशना है रट शेलिंग की यह एक व्यक्ति विशेश, एक ऐसे प्रतिष्टित वक्ति को लगी, आज वो मेरे लिए बहुत बड़ा कॉंप्लिमेंट था दोस्तों, कल क्या होगा, क्या नहीं होगा, पर मैं ऐसे लोगों से बुलवाना चाहता हूं, जो ऐसी प्रतिष्टा रखते हैं, कि डारेक्ट सेलिंग करने वाले भी एक लग क्रोड की कंपनी बन सकती है, और उसमें काम करने वाले सो सो क्रोड, हजार हजार क्रोड के लीडर बन सकते हैं, यह बात मैं हिंदुस्तान के हर प्रतिष्टी दाज में से बुलवाना चाहता हूं, जिसमें आज एक व्यक्ति बोलके गया है, लेकिन, तकलीफ सिरफ जब होती है, जब यह लोग आके फेलियर हो जाते हैं, जब बहुत तकलीफ होती है, फेलियर होने के बहुत सारे कारण हैं, हम स्टेज के माध्यां से मैं सारे नहीं बता सकता आपको, क्योंकि फेलियर होता कोन है, यिसको रियल जरुष है, इसलिएंप जोइन कऊन करता है, जिसको नीड है, जिसके परिवार में जरुष होती है, जिसके सपने हैं, जिसके घर में तकलीफ हैं, प्रॉब्लम हैं, ऐसे middle class, lower middle class, ऐसे लोग इस इंडेस्ट्रीमा आते हैं, और ज करोनपती का बेटा आके फेल हो जाए समझ में नहीं आता क्योंकि उसके पास दुनिया में दूसरा कोई रास्ता नहीं काम्याब होने का एक रास्ता जो परम्पिता प्रमात्मा ने बनाया था वो उसको मिला और वो अपनी ना बेवकूफियों के कारण या अपनी ना समझी के और यहां फेल हो जाता है दोस्तों और यह जब फैलिए राता है न यह दिल पे लगता क्योंकि मुझे पता है कि हमें और आपको हम मिडेल क्लास लोग के सिवा हमारी पहचान हमारा सम्मान हमारा मान हमें पैसा को नहीं कमबब होसकि तो मैं यहां दिल्ली से जितने भी लोग लाइफ देख रहे हैं सुन रहे हैं उनको चरवेक बात कहना चाहूंगा मेरे दोस्त बहुत मुश्किल से मिलती है यह इंडुस्ट्री बहुत किस्मत वालों को मिलती है इंडुस्ट्री हम कोई बीटेक, एमटेक, IPSIS नहीं है मेरे भाई हम मिडल क्लास लोग हैं लोगर मिडल क्लास लोग हैं गरीबों के बच्चे हम हमने सबर साइकल पे जिया है हमने नॉर्मल स्कूल में पढ़ाई की हमने नॉर्मल जिंद की जिये अगर हमें यह धंडा मिल गया तो पीछे मत हटना जाता है समझना खुद को जीरो समझना अपलाइन को हीरो समझना मैं लिक्के दे सकता हूं जिस करीब आद मिने हाथ ऐसलिए पैसके हाथ में दिया उसको अमीर ना बना दिया तो असलिए बाप की उलाद नहीं जो हें हम यह बने दिमाग चलता पर ना कि मैंने जितनी बाते बोली आई हो हमी है जो सरी सच होती है कि दिमाग नहीं लगा है हमें नहींlly मैं यहां से बनाई यह कंपनी मैं कंपनी नहीं समझता इसे पूजा करता हूं मैं इसकी अब साला हमारे इतना बड़ा शोता हराम जादे कुत्ते जो भार बैटे हाय मार रहे एकल से मुझे बुखार हुआ जुखाम हुआ खासी हुई रसुमे मेरी उंगली पिछ गई मतलब पूरी कोशिच कर लेगी आदमी शो में ना जाए तुम्हारा फूपा फिर भी आया जितनी हाय के लगानी यह लगाओ जितनी हाय लगानी यह लगाओ शालों दुनिया जीत के दिखाऊंगा वल्ड की लंबर वन कंपनी ना बना दी संजीव कुमार ने रिकोर्ड करो रिको वर्ड की लंबर वर कंपनी ना बना दी वर्ड की लंबर वन वर्ड की लंबर वन अपने पाप की लओद ररी यह एपरामय बाब अपने पाग लंड कील։ वर्ल्ड की नंबर वन हैंवे के मालिक को सुनना है वो सुनने हर्बर लाइफ के मालिक को सुनना है सुनने साले छक्का बस इसका इंतजारता बैटिंग चालू हो चुकी है मुझे नहीं आता है लोगों का यूज करना कड़वा हूं गालियां तक दे दे तो अमने लीडर को लेकिन कोई बुरा नहीं मानता और साले उल्टा आके बोलते सर दी बड़ा मजा है आस्तू हिंदुस्तान का पहला ऐसा अमडियों की लीडरों को गाली देता हो फिर बोलता है सर बहुत दिन होगे गाली दूना या विनास कला के बोलता है मेरे को सर इस सो को कैसे करूं मैं बोला आपने गालियां नहीं बगी गाली बगोगी तो अच्छा शो कर दूंग जमाल से कड़वाओं लेकिन यहां से कभी नहीं सोचा किसी का नुक्सान कर दूं प्रोडेट का रेट फाल तुमें बढ़ा दूं प्लान में कुछ चेंज कर दूं लोगों का खा जाओं लोगों का हाजम कर जाओं लोगों के पैसे पी जाओं कभी नहीं सोचा हमेशा यह स दे सकता हूं मैं और जादे क्या कर सकता हूँ अभी पहला चेक नहीं आता था बिना कि वैसे कि मैंने सोच है जाना चाहिए एक नया बच्चा को पहला चेक औ्लैन के वैसी बाजाना चाहिए फिजिकल के वैसी ऐज दमखेना है तो पहला चेक नहीं होता हुआ CIhtzena कि दिवाग लगाते रहते हैं इधर से चूस ले इधर से चूस ले इनका खून निकाल ले इनका खून चूस ले इनसे काम करा ले अपना मुनापादे कंपनी को बड़ी बना किस ने सोचा था कंपनी के बारे में लोगों के बारे में में एक एक साप्पल दो इंडिया में करें अंभब हिप नहाद है कि मैं ब डालची था जूट नहीं बोलता है इस में जब एक लीइन दोड़ा उसन भीडियों ठोपने के लिए था को उसे जूट नहीं बोला जाता है इन पिर आपको मेरे लूपाल बना खुरू श्ट में तरफ सोंगे मेरे घुठने फालट कैंसर में इन पैसा से फॉट था मैं मैं भी लौ ची था मैं ने कांपनी बनाई थी फैसा कमाने के लिएником लेकिल मेरा दिमाग जो सोचता था वो सब्स गल्द साबित कर दिया कि लोगों ने का संजीब सर तुम पैसा कमाने के लिए नहीं तुम तो लोगों के कमाने के लिए पैदा हुए हो कि यह सो मुझे आज जी समझ आता है इंडुस्ट्री में कौन लोग आते हैं यह कोई मजदूरों की फैक्ट्री थोड़ी है यार कि मेरे पास सो मजदूर है उनको निकाल दिया तो तूसरी फैक्ट्री मनोक्री मिल जाएगी हाँ है ना मिल जाएगी नहीं मिल जाएगी करके पूरी जिंदकी लगा देते हैं बच्चे सुबह से शाम तक घूमते हैं उन गरीब बच्चों को देखो जुन्होंने विचारों के आईडी के पैसे बड़ी मुश्किल से दिये छपपर घर में पड़ा है सुबह निकल रहे हैं बाइक लेके जोला धूप में गर्मी म दुनिया देखेंगे मुझे समझाते हैं पहले दिन से समझा रहे हैं जब से कंपनी फोली लिक्विटी प्रोडेक्ट मत बेच बरबाद हो जाएगा हो गया है तो ट्रांसपोर्टर अन महेंगा है मैं फैक्चरिंग मेंगी है लिकेज है यह है फलाना है धिमका है फिर एक म काई उसे में देता हूं डवलमेंट पॉला पागळा आदमी एक आइड्य पे थीन हजार से नीचे बचे तो क्या बचे यह सोच लोगों की है और यह साले मुझ से कॉमप्टिशन कि बात करते हैं कि इस से कॉमप्टिशन करेंगे इनका बाप का बाप मुझसे परिवार को प्यार करता हूं मैंने 6 साल से ना भीवी देखी डंग से ना बच्चों के साथ रादंग से 6 साल से एसली परिवार के साथ 24 गंटे लगा वाँ मुझे कुछ से लियर साल हाय मार रहे हैं ना सला मुझे कल बुखारता ना जुखामता दूर दूर तक खासी दी कल दो फेर से चलू पता नहीं कहा मंतर पढ़ रहे हैं बैट बैट के कुमार विश्वास जी आए बता रहे मुझे भाई संजीव तेरी कंपनी का नाम आते हैं धै मेल धै मेल इतनी मेल आ गई मत जाओ यह है वो है आप यूथ आइकोनों कुमार विश्वास जी खुद बता के गए अभी आप यूथ आइकोनों आपके 2,5 क्रोड फोलोर हैं जिसके शत्रू जादा है इसका मतलब आदमी एक नंबर है अ कर रतमया यह मने देकार इतनी मेलने कादमी के लिए इसका मतलब को इच्छा काम कर रहा है पूलते हैं जिंद्गाया बनादेंगे, जिंद्धिया बनादेंगे, हम आपकी जिंद्धी के साथ हैं, मिल्भ दिमाग लगाए जा रहे हैं अब भाई, हमने तो अबपी करने में लग रहे हैं कि के हम आपके साथ हैं हम आपकी सिंदगी के साथ हैं तुम साले जो उनके परिवार का भरन, पोशन, पालन करेगा, क्योंकि मैंने दोलत को कुछ नहीं माना, शिरफ एक कागज का टुकड़ा माना है, मैंने इंसानियत को महबद दिये, लोगों को महबद दिये, लोगों के emotions की कदर करिये, आखे जो नम होती है लोगों की, मैं उसकी कदर करन जानता हूं, मुझे दोलत से तरी महबद ना थी, ना है और ना कभी रहेगी, ऐसे होता है, अब हम योजना लाए, बोला योजना चला दी, ऐसली पर हम भी कोपी कर लेते, कि कोई फाटर इस दुनिया से चला जाएगा, तो ये देखे तो एक-दो कमनी का फुद्दूचा दारेक्टर साला, छे महीने उमर नहीं, मैं भी टूंगा, उल्लू का पट्टे अपने घर का दरवाज़ा तो देख पहले, चाले वो तो टुटा हुआ, तिरव तो भगली नहीं हुआ, ये से करना चीए, इस तरह करते हैं, करो तो दिल से करो, मैं कहें तो करो मुझे कोपी करो मुझे कोपी, बनाओ ऐसी अच्छी कमपनियां, दो लोगों को चाप विश्य, मैं करूँ, मैं तुमसे कॉम्पटिशन भी नहीं करूँगा, तुमारे इचत करूँगा, पर दिल से बनाना, दिल से, दिमाग से नहीं, लोगों का खून चूसने के लिए नहीं, लोगों कमवाने के लिए बनाना, मैं इचत हूँगा, उन लोगों को, बनाओ ऐसी कमपनिय, कुछ पुरानी-पुरानी कमपनी होगी, हमरे लेविल प्लान को देखके लेविल प्लान लारी है, कभी कुछ कर रही है, प्रोडेक्ट को देखके प्रोडेक्ट लारी है, पुराने होग संजीव कुमार ने आज तक यह भी फोन किसी को किया और मैं आज फिर एक एलान करता हूं इस माइक के माध्यम से बच्चों मत पड़ो इन गदों के चक्कर में कोई नहीं है हमारे टक्कर में आज अध görünे आजिए प्रइक्पिंट लिम में अगर आप सब लोग जो भी डियर्ट शेलिंग कर रहे हैं अगर अच्छी इनकम पारे हैं पक्का उशी कंपणी में रहीं मैं बिल्कुल नहीं चाहूंगा डिश्टब होना ना डिश्टब करना यह मेरे नीते में नहीं है मेरे एथिक्स में नहीं है अगर कोई भी आदमी अच्छे पैसे किसी भी कमपनी में कमा रहा है कोई भी कमपनी ओराम से रह भाई काम कर, पैसे कमा, गाडी करीद हमारी best wishes तेरे साथ है लेकिन अगर तुझे लगता है उन लोगों के लिए मेरा दर्वाजा हमेशा के लिए खुला हुआ है जो कहते हैं डारिक से लिंग जैसा इसी काम ही नहीं है प्रोडेक्ट में दम होना चाहिए कंपणियों की यूस भी होनी चाहिए बोलते हो यह तो छह साल पुरानी है मेरे पास इंफ्रेस्टेक्ट्चर ब तो राने वालों के पास नहीं हो इंफस्टेक्चर जो मैंने आपको भी खलग दिखाई एं इसे इसे चो कि ए सब्लेर कु अपना अरोंडी कर आँवा प्रॉडेक्ट अपने साइंस लगाए हुआ अपोडेक्ट अप्री सक्राइघ्टॉ अपनी योग्यता से भुजपालार में जाए तो लोग बुले कि मझा आंग एक कंजूमर बोलेगा तेरे प्रोडेक्ट लेके मज़ा आ गया पैसे नहीं सस्ता महेंगा यह सब अकड़म तकड़म यह जितने भी बजार में बैठे हैं इस सिर्फ आदमी का दिमाग गुमाने का खेल कर रहे हैं अंडरस्टैंड पैसे नहीं सब्सक्रांद कोई कोई दिशल्ट नेकप यह जो कितbayर में पैसे देखेगा यह जाता नहीं प्रेट फॉर्म से की डारेक्ट सेलिंग होती है कि जिसको मैंने प्रोडेक्ट दिया ना वो डारेक्ट सेलर ना बने पर मेरा प्रोडेक्ट दस घर में देके आए मुझा आगया वह स्लिप्यस के प्रोड़क्टों में कि यह होते ही थी कल रियल डारेक्ट सेलिंग इधर से लिया किसी से सरफ ले रहा है किसी से साबू ले रहा है किसी से चड़ी ले रहा है किसी से बन्याल ले रहा है उल्लू के बठ्थे साथ पर बोलते हम डारेक्ट सेलिंग कर रहे हैं यह डारेक्ट सेलिंग होती है यह बेव कूप बनाना होता है यह बेव कूप बनाना होता है डारेक्ट सेलिंग होते हैं मैं करके दिखाऊंगा भी मैंने का ना लग गया ना six six लग गया तीन महिने तीन महिने किंती कर लेना आज से तीन मह блиं कौ्छ तो प्रोड़क्त कुम यूज कर रहे हो। न और यूज करा रए हो तीन महिने टेस्ट जो आज sorry मजा शोच्ट आए, यह मैंने सुचना पुराना ट्व नहीं नहीं मिल रहा हूं। तीन महीने चैलेज इस्टेस से कह रहा हूं इस्टेस से तीन महीने डबल रिजल्ट नहीं बढ़ा दिये डबल नहीं कर दिये तो मेरा नाम संजीव कुमार नहीं डबल रिजल्ट नहीं कर दिये मेरा नाम संजीव कुमार नहीं डबल रिजल्ट डबल करूंगा लोग कहते हैं नहीं डारेक्सिंग वाले रिजल्ट गिराते हैं मैं रिजल्ट भढ़ा के दिखाऊंगा और एसास करना हो ना तो तीन भाइने बाद थंडर फ्लास्ट पी लेना उस रात में ऐसास हो जा अगा कि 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 अपना अपना इस्टायल काम करने का कि अपना इस्टायल तो यही है ठोक के कहते हैं ठोक के करते हैं आज तक ना पीचे अटे ना कि भी फीचे अटेंगे कौन एमडी लगाता है सरा पैसा कमा कि मैंनों फैक्टिंग प्लांटों में चाले डरे रहते हैं कल कंपनी बंद हो गया इतो शिकायट हो गया इतो केस हो गया तो फलाना हो गया तो धिमका हो गया इटेड़े की उलाथ साले मेरे से पंगा लेंगे मैंनी डरता भाई कुछी भी हो जा चाहे मैंने जंता कमा रखी है अगर मैंने गलत नहीं किया होगा मेरी जंता रोड़ों पे होगी मुझे पता है अगर मैंने गलत नहीं किया होगा तो कि हमने लोग कमाएं लोकों का यूज नहीं किया हमने कि मुझे नीडर लगता है जितना आता है सारा लगा देता हूं तीस क्रोण का यह प्लांट तयार हो रहा है फिर फूड सप्लिमेंट का प्लांट तयार हो रहा है कि अरे दो फ्यक्ट्री तो बना ली दो और बना रहा है और चार बनाऊंगा पूछ पाड़ो मेरी जुनिक सेलिंग पॉइंट होगा आपारी कंपनी का आज बता देता हो तुम्हें बार का प्रोडेक्ट नहीं लेंगे 99 परसेंट एक प्रसेंट कोई प्रोडेक्ट हो सकता है 99 परसेंट में बोल रहो हूं ऐसे लगेगी अपनी टॉलेट्री लगेगी अपनी लोग कैसे अगरी कल्चर अपनी होगी इस फैक्टरी अपनी होगी जितने प्रोडेक्ट अपन बेचेगे, सब अपन मनाएंगे सारा पैसा है, ऐसे हमा लगा दूँगा नहीं चाहिए एक भी पैसा, आदमी खाली आता आता है, खाली आत जाता है नाम लेके जाता है, सम्मान लेके जाता है संजी उकुमार का एक ही सपना है, दुनिया से जाए सो साल तक लोग याद करें कि एक शेर का बच्चा साला हिंदुस्तान में पैदा हुआ था क्वांटिटी पे क्या करना, कई बार लीडर आके बोलते है रहे सर यह ले आओ अरे भई मैं लेके तो दुन चपंसो प्रोड़क्त ले आहां ओा रोज को ही आता है हुआ यह जाता है यह बेचलो आई बेचलो सो में मतलें किसी का ऐसे नहीं पता वो क्या डालता क्या सही है right गालत है है चाला नोकरी भी दे रहा हूं उजे एक रहा है मजह कर दो मैंगा क्यू बहुत के साथ और अपने लोगों के साथ कभी कॉंप्रमाइज नहीं करेंगा सारा सिस्टम तैयार हो रहा है एक्सपोर्ट यूनिट बन रही एक तरह की बेचेंगे बार्मी बेचेंगे गोरे लोग इंतजार करें गोरी मेनम कहा गई बोला ने गोरी गोरी मेनम वो कहांगे अरे हमें देशी नहीं भी देशी चीए बोला ने भूली देती रहेंगी या कभी इसे पूछो तो सी ऐरवेदा जानते ही जानते आज इकलियर हो जाएगा भी केगा नहीं विकेगा जैसे वह ना चपन नहीं थी तो किलियर हो गया जूते भी केंगे तो इसे पून है गई यह अपना खोगी ना तो आईडी लगा देता अभी तो इनसे फूली ले रहे हैं ना थोड़े साल और तो मुझे क्योंकि जब भार जाएंगे ना तो मेरी जो नीती भार जाने की है वो नहीं है जो कंपनिया करती है लंदन में कंपनी रेइस्टेट कराके साटिफिकेट डाल दो पंगलादेश में रेइस्टेट कराके अधिकेशन के साथ उनितिक्स के साथ और प्रिंसिपल के साथ जाएंगे मेरा सपना है कि मेरी कंपनी युएसे में भी चले युएसे गवर्मेंट भी हमरे प्रोडेक्ट अप्रूव करें कुछ ऐसा करना है जिसमें दोस्तों समय लगेगा पहले हिंदुस्तान को जीतेंग फिर दुनिया की बारी है तैयार हो जो भी लोग लाइफ देख रहे हैं उन्हें हाथ जोड़के माफी मांगता हूं सुबह से बिचारे बैटे भूके प्यासे लेकिन देखो यह तो खाने की भूक है मिट सकती है दुबारा खाना मिल जाएगा लेकिन जो जिन्दकी हां मिल त्याग करना पड़ता है बड़ा आदमी बनना तो त्याग करना पड़ता है जो फिरेगा वो चरेगा जो फिरेगा वो चरेगा और जो घर छोड़ेगा वो रिकोर्ड तोड़ेगा तयार हो नब अच्छा वाकिने आपको लगता है कि हम लोग बिजनिसमेंट टाइप लोगें के दिल से बता हो लगता है कि अपनी अपनी नहीं लगती मैं अपनी लोगों सम्मान बनाए आपने पहचान बनाइए आपने मेरे लिये सर्वों परी, मेरी दोलत, मेरा परिवार, मेरा पःसा नहीं, आपका परिवार, आपकी दोलत और आप हो और रहो गे ता उमर झाल झाल